तो जी नाज़रीन, कैसे आप लोग welcome करता है आपका Ali hassan अपने चैनल पर। आज बात करेंगे लेजेंड अदाकार सुल्तान साहब की और उसके बेटे hedar sultan की। तो मज़ीद वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो फिल्म का नाम है सौदागर, जो उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज़ हुई। इस फिल्म में सुल्तान साहब और हैदर साहब दोनों की टक्कर होती है, जो कि पहली बार उन्होंने फ़ाइट की थी। तो हैदर साहब का ये कहना है कि जब पहली बार मैं अपने बाप के सामने खड़ा तो मुझे बहुत शर्मिंदगी नज़र आ रही थी। तब मेरी एज सत्रह साल थी, तो मुझे बहुत अजीब सा फ़ील हो रहा था जब अपने बाप के सामने खड़ा था। तो ज़हूर साहब मुझे कहने लगे कि ये आपका बाप है, आपको जो भी मैं सीन दूंगा आपको करना पड़ेगा। तो मैंने ज़हूर साहब को बोला कि सर ये मेरे अब्बू जी हैं, मैं इनके साथ कैसे बदतमीज़ी के साथ मुकालमे कर सकता हूँ। तो उन्होंने बोला नहीं बेटा ये सीन है, आपको करना पड़ेगा। तो वो कहने लगे अभी तो मैंने आपके साथ उनकी फ़ाइट करवानी है, वो गिरेंगे, आप भी गिरेंगे, वो आपको मारेंगे, आप उनको मारेंगे, तो आप तो ये सीन नहीं कर सकते। तो हैदर साहब ये कहने लगे कि नहीं मैं ये सीन नहीं करूँगा, मैं अपने अब्बू के ऊपर हाथ नहीं उठाऊँगा। तो शूटिंग छोड़कर बैठ गए। तब सुल्तान साहब उठे और उनके पास चले गए और कहने लगे नहीं बेटा ये तो फिल्मी सीन है, ये हम एक फ़िल्म का सीन दे रहे हैं, तो बेटा ये फ़िल्म का सीन है, ये हमें देना पड़ेगा, मुझे अपना बाप ना समझो और एक दोस्त की तरह मेरे साथ फ़ाइट करो। तो हैदर साहब कहने लगे फिर मैंने उनके साथ फ़ाइट की, तो जब भी मैं सेट पर होता था तो मैं उसको अपना बाप नहीं एक दोस्त समझता था। तो नाज़रीन, इस फ़िल्म की तमाम शूटिंग आज़ाद कश्मीर के पहाड़ों में की गई थी। तो इस फिल्म के हिदायतकार, फ़िल्म साज़ और राइटर ख़ुद ही थे, जिसका नाम था ज़हूर हुसैन गिलानी। तो इस फिल्म की जो कहानी थी वो मुस्लिम और हिंदू पर तैयार की गई। जो सुल्तानी साहब होते हैं वो आज़ाद करवाना चाहते हैं मुल्क अपना, लेकिन जो हिंदू होते हैं वो नहीं करने देते। ऐसे ही सारी फिल्म में उनका धंधा फसाद चलता है, मगर सुल्तानी साहब आज़ाद करवा लेते हैं। इस फिल्म में जो कास्ट थी वो सुल्तानी साहब, hedar sultan, araf lohar, खुशबू, साहिबा, हुमायूं कुरैशी, aga talish और अदीब, तंजीम हसन और सपना शामिल थी। तो हैदर साहब कहने लगे जब ये फ़िल्म तैयार हुई तो मैंने देखी तो मुझे बहुत अजीब सा नज़र आ रहा था कि मैं अपने बाप के साथ कैसे बदसलूकी कर रहा हूँ। मगर ये फ़िल्म बहुत Super het हुई और बहुत बिज़नेस किया सिनेमा घरों में। ऐसी एक दूसरी फ़िल्म थी जिसका नाम था बबरा, वो उन्नीस सौ चौरानवे में रिलीज़ हुई। उस फिल्म में भी सुल्तान साहब और हैदर साहब की टक्कर होती है। इस फिल्म के हिदायतकार भी ज़हूर हुसैन गिलानी थे। तो hedar sultan साहब का ये कहना है कि मैं अपने बाप के नक्शे कदम पर चलूँगा और जो भी मेरे पास फ़िल्में हैं मैं ज़रूर साइन करूँगा और शूट करवाऊँगा। इंशाअल्लाह अच्छी से अच्छी फ़िल्म दूँगा पब्लिक को, ताकि मेरे बाप का नाम ज़िंदा रहे। तो वो एक फ़िल्म मैंने साइन कर दी है जिस फिल्म का नाम है पुत्तर मौले जट दा, मैं जल्द ही रिलीज़ करवाऊँगा। तो नाज़रीन, ये थी सुल्तान साहब और hedar sultan साहब की कहानी जो मैंने आप लोगों को बताई। और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो तक, इजाज़त दीजिएगा।